Hi I am Muniza Riaz welcome to GlitzVisionUSA तो कल निशान ने जैसे सबको कह दिया था कि अगर तुम लोग जो है ना ये तोड़ फोड़ करोगे तो मैं डिसक्वालीफाई कर दूंगा। और सबने उससे जो है ना कंफर्म किया था कि अगर तोड़ फोड़ होगी तो तुम डिसक्वालीफाई कर दोगे। और पहले तो लड़े कि भाई ऐसा कैसे, एक की गलती की वजह से जय और प्रतीक की वजह से हमारा क्यों डिसक्वालीफाई करोगे, लेकिन उसने साफ कह दिया था। अब मुझे ऐसा लगा कि वो उसने सिर्फ ना डराने ही कहा है, क्योंकि ये लोग कुछ ज़्यादा ही तोड़ मतलब प्रतीक को करने नहीं दे रहे थे और वो प्रतीक को सपोर्ट करना चाह रहा था, उसने ये बात बोल दी। तो आज जो है ईशा, मायशा, उमर और ये जो है ना अफसाना, ये सब खड़े ये बात कर रहे थे कि जो है ना ये जो निशांत है ये अकाशा को हेल्प कर रहा है। उनको तो ये है क्योंकि वो प्रतीक के साथ रहती, प्रतीक की दोस्त है, तो वो अकाशा को हेल्प करेगा, प्रतीक को या फिर अकाशा को। और हमें जो है ना <clears throat> अब जय जो जो भी करना है वो कर ले, और जो है ना हम कुछ भी नहीं करेंगे, मतलब तोड़ फोड़, ये तोड़ फोड़ कर दें, क्योंकि अगर तोड़ फोड़ होगी तो डेफिनेटली उसने बोला डिसक्वालीफाई कर देगा। और ब्रश जो है ना ये छुपा लिए थे इन्होंने, जो कि बाद में शमिता ने ला के दे दिया, जिसपे करण और तेजा ने उसे क्वेश्चन भी किया कि भाई तुमने क्यों दे दिया, तो उसने बोला मैंने देखा था मैंने दे दिया। वो सम, समझी नहीं या फिर वो उनको समझना नहीं चाह रही थी, अब ये तो शमिता ही बता सकती हैं। लेकिन वो एक दूसरे का मुंह देख रहे थे कि भाई ये कैसे इसने दे दिया और हम तो इसके प्रतीक के अगेंस्ट काम करना चाह रहे हैं और ये उसको हेल्प करिए, मगर वो अप, अपने उसमें है कि भाई कुछ भी हो ये गलत, वैसी जय गलत जा रहा है, उसको वो लग रहा था गलत। ये लोग सब तो जय को फिर भी सपोर्ट ही कर रहे थे, मगर वो फिर भी उसको एज सच आज नहीं दिखा कि सपोर्ट करना चाह रही थी। <clears throat> जब ये पेपर आना शुरू हुए तो भाई ये हुआ कि एक ही टीम से एक ही जाएगा, जा सकता है। तो प्रतीक ने बोला मैं जाऊंगा, जय ने बोला नहीं मैं जाऊंगा। तो प्रतीक ने बोला भाई मैं तो बनाने जाऊंगा, तुम तो बिगाड़ने जाओगे। खैर जो भी हो, जय अपनी जिद से जय ही गए और प्रतीक पीछे हो गया। आ, और फिर जो है निशान ने जो है ना अकाशा और सिम्बा को पहले बनाने दिया फर्स्ट राउंड में, तो उसने फर्स्ट राउंड उन लोगों ने बना लिया। सेकंड राउंड जो है ना प्रतीक को दिया। जब प्रतीक को दिया तो फिर जय तो जाहिर सी बात है जय का तो पार्टनर है, जय ने तो उसे बनाने ही नहीं देना था। तो जय ने जो है वो पूरा जो है ना उसको बनाने नहीं दिया, बंद करता गया। और ये सब साइड में देख रहे थे कि ये जैसे इन्होंने कहा था कि हम कुछ नहीं करेंगे, जय को करने देंगे जो कर रहा है, तोड़फोड़ जो भी हो इन दोनों के साथ, और डिस्क्वालीफाई तो होना ही है ये। लेकिन जय ने उसे कितनी ज़ोर से पकड़ के रखा, मतलब बनाने नहीं दिया, उसने बनाने नहीं दिया और प्रतीक ने अपनी पूरी जान लगाई कि वो बना ले किसी तरह। तो hats off to both of them कि वो अपनी अपनी जगह अड़े रहे, खड़े रहे और लड़े।
तो कोई भी पीछे नहीं हुआ। और जो है ये जो निशांत है, ये तो पूरी तरह प्रतीक को सपोर्ट कर रहा था, क्योंकि इसने कल ही बोल दिया था कि मैं तुझे तेरा टाइम दूँगा, तू बस बनाना, मैं जितना भी टाइम हो ये तोड़ फोड़ करने दो, बस तू बनाना। तो वो अपनी कोशिश में लगा हुआ था और निशान जो है उसको सपोर्ट करने में लगा हुआ था और उसने बोला कि भाई ये वक्त ले रहा है, इसको लेने दो। और उसने दूसरों को बोला भी कि अगर तुमको तुम्हारा वक्त जा रहा है, तुम जो है ना इसको जय को तुम लोग पकड़ लो, लेकिन उन्हें तो नहीं पकड़ना था और उन्हें अपना टाइम भी वो नहीं करना था, तो वो उससे आर्ग्यू कर रहे थे। और जो है यहाँ निशान थोड़ा गलत हुआ, मतलब इतना ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं थी, आप रूल के हिसाब से रूल्स में रहकर भी कर सकते थे, जितनी आप करना चाहते आप हेल्प करते, मगर इतना ज़्यादा ऐसे एडमिन हो के इतना खड़ा होना कि नहीं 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 इसको टाइम ही दूँगा, तुम लोग ही गलत हो, कोई फ़ायदा तो फिर भी नहीं हुआ। माना वो प्रतीक को हेल्प करना चाह रहा था, पर फिर भी गलत था। तो खैर फिर ये जो है ना उमर ने जो है ना वो सिम्बा के पैसे छीन लिए और सिम्बा से छीन लिया और फिर जो है ना ये अफसाना लेके अंदर चली गई। और माइशा और अक्कासा भी एक दूसरे में लड़ना शुरू हो गए, बिकॉज़ क्योंकि उनको तो यही लगा ना निशान तो अकासा को हेल्प करेगा, तो वो अपनी जगह पर सही थे कि भाई हमें नहीं मिलेगा तो इनको भी ना मिले। और अफसाना जो है ना अंदर ले गई बाथरूम में और उसने पहले से शायद रखे हुए थे और इनको ख़राब वाले ला के दे दिए बाद में बोलने पे, इतनी लड़ाई झगड़ा होने पे। तो और अकासा समझ गई जब वो बाहर आई कि भाई ये लेके गई थी। शमिता ने निशान से कहा कि भाई प्रतीक की वजह से सबको क्यों ट्रबल में डाल रहे हो। निशान ने कहा कि एक एक जैक, उसने बोला कि एक प्रतीक की वजह से, तो उसने बोला एक जय की वजह से ये लोग अपना टाइम क्यों ख़राब कर रहे हैं। मतलब निशान अगर एक प्रतीक की वजह से सबके साथ सबको ट्रबल में डाल रहा है तो वो जय भी तो एक ही है ना, और वो उसकी वजह से ये लोग क्यों अपना वक्त ख़राब कर रहे हैं। तो उनकी बड़ी आर्ग्यूमेंट चली। और जब विशाल को हेल्प करनी थी गन्ने वाले टास्क में, तो शमिता का अनफेयर अनफेयर हो सकती थी, वो सही थी, वो उसका दोस्त था जो भी था, तो इस तरह प्रतीक भी उसका दोस्त है तो फिर वो भी अनफेयर होगा। तो ये दोनों का ज़रा चल रहा था। और तेजू और विशाल का थोड़ा दिखाया, ये विश्वा सुंदरी के साथ पास बैठे हैं और वो विशाल जो है ना वो बाबा उसे हक कर रहा था और वो कह रही कि पका रहा है, और वो चीज़ तेजू को बुरी लग रही थी। उसके लिए भले वो कितना भी ह्यूमर हो, लेकिन तेजू को अच्छा नहीं लगा था। पर तेजू को भी उसी टाइम उसे बोलना चाहिए था, जब कोई चीज़ आपको अच्छी नहीं लग रही तो भाई इतना गट्स रखो कि सामने से बोलो कि मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। जब आप दूसरों को बोलते हो तो फिर विशाल को भी मना करो, क्योंकि बाद में वो करण से जैसे सबसे बातें करती हुई दिखी।
उमर ने जो है ना गुस्सा निकाला और जो है ब्रश ही फेंक दिया और फिर वो तोड़ दिया वो जो पैसे बना रहे थे जो तो वो तोड़ दिया और जो है शमिता के पास जाके गिरा था और करण को शायद लगा भी कुछ तो वो शमिता बड़ा गुस्सा भी होकर उठ के चली गई थी मतलब ये कैसे हो रहा है। और अकाशा को जैसे मैंने कहा पता चल गया था कि इसने ऐसा मतलब किया है, अफसाना जो है ना ख़राब वाले नोट्स लेकर आके दिया है और तो वो जो है वो आर्ग्यूमेंट उनका चल ही रहा था। तो यहाँ जो है ना सिम्बा, अकासा, वेस, उमर और अफसाना और फिर माइशा और ईशान तो इनको हेल्प ही कर रहे थे, सपोर्ट कर रहे थे। तो चारों का चल ही रहा था क्योंकि इनको लग रहा था रद्द होगा, लेकिन निशान ने कुछ मतलब डिस्क्वालीफाई होगा, पर वो कुछ किया नहीं उसने, वो तोड़ भी दिया तो वो बोले अब तो टूट गया, अब तो डिस्क्वालीफाई करो, मगर नहीं, तो वो उनका चल रहा था, वो अपनी जगह उसकी वो बात पकड़ के चल रहे थे और वो क्योंकि उन्हें ऐसा लगा कि इसने बोल दिया तो बोल दिया है, पर निशान ने वो जो बोला था वो कल ही लगा था कि उसने ऐसे ही बोला इन लोगों को डराने के लिए, वो कोई मीन नहीं कर रहा था उसको, क्योंकि उसको लगा था कि मैं ऐसे बोलूँगा तो शायद ये लोग ये चीज़ ना करें, मगर उन्होंने भी अपना ही दिमाग लगाया तो ना निशान का भी ऐसा बोलने का कोई फ़ायदा नहीं हुआ। और उमर ने तो बहुत ज़बरदस्त खेला, उसने बिल्कुल इतना इंटेलिजेंट अपना यूज़ किया, उसने जैसे भी उनसे छीन के, क्योंकि उसको एक तरह से ना अपनी सेफ्टी करनी थी। अगर निशान डिस्क्वालीफाई नहीं करता है तो ऑब्वियसली वो बोलेगा कि पैसे ला के दिखाओ, तो पैसे तो दिखाने पड़ेंगे। और उस पर उसने वो अफसाना को दिया और अफसाना ने जो रखे थे वो उससे बदल के ला के इनको दे दिए। पर ये भी समझ गए कि इन्होंने कुछ तो गड़बड़ की है, लेकिन वो अपनी बात पे रही। और जो है ये इन दोनों का ही दिमाग चला, उमर ने अपना पहले किया और फिर अफसाना ने अपना, और इस तरह से जो है ना फिर ये तोड़ भी दिया तो आगे मतलब ईशान और माइशा को भी मौका ना मिले। तो बहुत ही अच्छा है। और सिम्बा को बुरा भी लगा क्योंकि भाई वो सब तो पहले सब एक थे, तो उन्हें लगा था कि भाई हमसे तो नहीं करेगा, लेकिन ऐसी बात है हर कोई अपने लिए खेलने आया है, तो उसको बुरा लगा और उसने कहा कि मैंने वो जो है ना ट्रस्ट खो दिया उसने, उमर ने। और उसकी ना बुरी तरह से संकी हुई थी उमर से, और वो जो है ना बाद में जय को कह भी रहा था कि मैं इसे जीतने नहीं दूंगा जब तक ये लोग बाहर थे। अब अब नहीं पता अंदर जाके, तो अब तो सभी अंदर चले गए तो शायद बदल जाए सब कुछ, लेकिन वो टाइम पे तो उसे पता नहीं था ना कि। और निशान ने जो है ना शमिता से एक्चुअली उसको बुला के डिस्कस किया है, उससे पूछा, और फिर शमिता ने उसे बोला कि जो है ना प्रतीक को सज़ा मिली है क्योंकि वो भी सबके साथ यही करता था, टास्क ख़राब कर देता था। तो ठीक है, fair enough. At the end Nishan ने शमिता की सुनी और रूल बुक फॉलो किया।
मैंने जैसे कहा, अफसाना ज़बरदस्त खेल गई और जो है उसे अंदर जाना था हर कोई इधर सही है अपने लिए खेलने, लेकिन जय इसलिए गलत हुआ क्योंकि वो खुद की वजह से दूसरे को भी ट्रबल में डाल रहा था। और ठीक है, आपको एक बात की वो लगी तो वो दिन जो आपने सब किया, गले मिला, हाथ वो किया और कोई बात नहीं तो इसका मतलब था वो सब दिखावा था और आप दिल में ग्रज रखे हुए ही थे जो कि आपने निकाली। तो ठीक है, आप अपनी तरफ़ फेयर थे, बट एनीवेज तो सब अफसाना पे चढ़ गए कि अपने साँझ की कसम खाई और ये, और वो कह रही है कि मैंने दिल से नहीं खाई, मैंने तो ऊपर से बोला है, यहाँ से नहीं बोला। जब यहाँ से नहीं बोला है ना तो कुछ नहीं चलता, और ये बात सच है, जब दिल से किसी को के लिए कुछ कसम नहीं खाई हो, कुछ बुरा नहीं बोला हो तो वो वर्क नहीं करता है। तो वो वाली बात पे उसने वो किया। और जैसे कहा कि मैं, जय भी उसके पीछे लगे तो जैसे भी कहा कि मैंने कसम खाई, मेरी कसम, आप फिक्र ना करो, आप अपनी फैमिली की फ़िक्र करो। तो ये बात समझ नहीं जय उसके पीछे क्यों लग गया था, प्रतीक के था सही था, दूसरे मतलब अफसाना के पीछे क्यों लग गया, क्योंकि उसे ये था कि डिसक्वालीफाई करेंगे तो सब ये बाहर जाएँगे और मैं तो किसी तरह से अंदर कोई चीज़ आएगी ऐसी कि मैं अंदर चला जाऊंगा, क्योंकि उनके पास तो एमजी है, तो वो अपने उससे सोचे थे। पर ये कोई अच्छी बात नहीं है, अगर आपके एमजी है तो आप दूसरे को जो है ना ट्रबल में डाल दें। तो यहाँ जय बहुत गलत हुआ है। आ, इनको लगा कि निशान डिस्क्वालीफाई करेगा जैसे, मगर निशान ने नहीं किया क्योंकि उसने ऑलरेडी शमिता से बात कर ली थी और उमर और अफसाना जीत गए और उनको अपग्रेड कर दिया गया अंदर जाने के लिए। सबका मुंह मतलब उस टाइम देखने का था, ऑब्वियसली हर कोई यहाँ आया है उसको तो बुरा ही लगेगा ना, उसे अंदर जाना था, पर जिस भी रीज़न की वजह से ये हुआ हो, चाहे जय की वजह से हुआ हो, चाहे जय और प्रतीक की लड़ाई की वजह से हुआ, चाहे किसी के अनफेयर होने पे हुआ हो, चाहे किसी भी रीज़न से हुआ, उनको तो बुरा लगेगा। तो वो काफ़ी बेचारे मुंह लटके हुए थे और उमर को तो बुरा, सुम्बा को बुरा लगा तो उसने बोला कि मैं मेरा ट्रस्ट खो दिया है। तो उमर ने उमर ने दिमाग लगाया था अपना, उसने वो चीज़ लगाई अपने लिए और उसने कहा कि he earned it, he win it, तो वो डिज़र्व करता था। और प्रतीक ने दिल से उमर को जो है ना विश किया, उसको उसको बोला बहुत अच्छा खेला और हग भी किया उन्होंने। तो करण ने भी बड़े वो किया, उसको अप्रिशिएट किया, उसको बोला बड़ा ज़बरदस्त। तो वो तो चलो फ्रेंड्स ही हैं, वो सपोर्ट ही कर रहे हैं, वो एक साथ ही हैं, तो वो समझ आता है। तेजस्वी ने कहा कि टेस्ट ऑफ मेडिसिन मिली प्रतीक को, उसको फेयर की स्पेलिंग भी नहीं आती है, क्योंकि सब प्रतीक से नाराज़ हैं। प्रतीक ने टास्क ख़राब करता है, हमेशा कुछ ना कुछ करता है, तो ये वजह से शुरू के वीक में तो चलो समझ आता है, थ्री वर्सेस थर्टीन था। फिर सेकंड वीक में वो थोड़ा ठंडा हो गया, चीज़ें उसको दी भी नहीं गई टास्क करने, ना ही गन्ने वाला उसके बस में था, ना ही ये जो नॉमिनेशन वगैरह तो बहुत सी चीज़ें सेकंड वीक में नहीं थी। अब थर्ड वीक में इसको मिला कैप्टनसी का तो माना बस उधर एक गलती करी उसने कि वो कील उसकी छुपाई, लेकिन एक कील छुपाई थी, वो दिमाग लगाते जाए तो वो भी कर सकते थे। तो एक कील के लिए इतना उनको भी नहीं करना चाहिए था, लेकिन इसका मतलब ये नहीं था, फिर भी प्रतीक ने सॉरी कहा कि हाँ उसे पहले नहीं टच करना चाहिए था। पर यहाँ अब जब ये चांस मिला तो उन्होंने अपना जो है ना सारा निकाला। खैर एनीवेज तो उनकी नज़र से देखो तो प्रतीक गलत ही दिखेगा, पर हमें लगता है कि ये जय ने कुछ ज़्यादा ही कर दिया। चलो कल तक फिर भी वो लोग भी ट्राई करते कि जय मान जाए, जय मान जाए, जय मान जाए, लेकिन अगर वो चाहते तो कुछ हेल्प कर देते, पर उनको ये था कि भाई जब जय को जाना ही नहीं और फिर ये जय और ये एक पेयर ही हैं, तो शायद यही रीज़न होगा कि फिर उन लोगों ने भी ज़्यादा कुछ प्रतीक की हेल्प करने की कोशिश नहीं की और अपनी भी कुन्नस वैसे सबने मिलके अपना भी निकाला जय की, कहते हैं ना वो कंधे पे बंदूक रख के, तो वो सब खैर हो गया। और निशान ने प्रतीक को कहा कि अपनी स्ट्रेटजी चेंज करो, बाद में उसको समझाया कि भाई अपनी स्ट्रेटजी चेंज करो क्योंकि सब तुम्हारा अब गेम समझ गए हैं कि तुम जो है ना ये ख़राब ही करने वाले हो और उनकी तुमसे जो है ना सनकी हुई है। तो उसने बोला मैं ये नहीं बताऊंगा कि तुम्हें क्या करना है, है ना। वो वहाँ स्मार्ट भी हो रहा है, वो पूरा भी दिखाने की कोशिश नहीं कर रहा कि मैं प्रतीक को सिखा रहा हूँ या मैं सपोर्ट कर रहा हूँ, मगर थोड़ा थोड़ा ये भी बता रहा कि मैं थोड़ा थोड़ा ही बोल सकता हूँ, बाकी तुझे दिमाग लगाना है। तो उसने ये कोशिश की और उसने अपने लिए भी बोला कि भाई मेरे लिए भी लोगों में लोगों का जो परसेप्शन है उन्होंने बना रखा है, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा इधर उधर हो जाता हूँ तो वो थोड़ा सही है कि भाई वो उसके साथ इतना ज़्यादा नहीं करते हैं। जबकि देखा जाए तो हर चीज़ में जो है निशान उसके पीछे रहा है, उस चाहे वो कील वाली हो चाहे वो कुंडी खोलने वाली, लेकिन फंसता प्रतीक ही है। तो क्योंकि सामने तो वो उसने किया तो सारा उस पर डाल दो निशान, तो फिर भी अच्छे से आके बात कर रहा है, चीज़ें कर रहा है, वो नहीं कर रहा है, वो सिर्फ खेल रहा है। तो उससे थोड़े रिश्ते भी बनाने होते हैं, रिश्ते में सिर्फ खेल खेल ही नहीं होता है। तो वहाँ वो उसे समझाया, हाँ तो ये बोला कि वो नहीं समझेंगे ये बात को कि तू ये किस लिए कर रहा है, जब तक वो खुद खेलने नहीं लग शुरू करेंगे। तो ये बात प्रतीक को बोली। और ईशान क्योंकि जब वो इतना आर्ग्यूमेंट चल रहा था, ये जो निशांत ये जब डिसक्वालीफाई करने पे, तो वो शमिता पे भी जाके चढ़ गया था क्योंकि उसने देखा था कि वो निशांत से बात कर रही है ना, तो शमिता बहुत गुस्सा हो गई थी उस टाइम पे। तो वो जाके उसे सॉरी बोल रहा था कि मुझे मेरे दोस्त ने बोला कि वो बहन है, बड़ी हैं, उनसे बात करना, अच्छे से रहना, ये वो, लेकिन वो सॉरी कर रहा था। पर शमिता ने बस सिर्फ इतना ही बोला, वो बहुत ही गुस्सा थी, उसे चढ़ी हुई थी, उसने बस इतना ही बोला हाँ सही है, कुछ ज़्यादा उसे वो किया नहीं।
फिर बिग बॉस ने जाहिर सी बात है, जब सब लोग जो अंदर चले गए थे ये तीन कपल्स तो फिर इनसे पूछा कि अगर वो निशांत को अपग्रेड करना चाहते हैं तो उन्होंने फिर बाद में जो है उससे बात बात करके एनीवेज उन्होंने आपस में बात की और कहा कि हाँ और निशान इस तरह से अंदर आ गए। जब निशान अंदर आ रहा था तो प्रतीक पीछे स्माइल करता हुआ खड़ा होता मतलब ज़ाहिर सी बात है दोनों साथ थे, मगर वो बाहर है, वो अंदर है और उसको दुख हुआ था क्योंकि उसके साथ जो चीज़ की गई, जय ने जिस तरह से किया उसके साथ, पर दोस्त के लिए जेन्युइनली खुश हुआ, वो खुश हुआ निशान अंदर जा रहा है। एनीवेज निशान और विशाल जो है बाद में जो है जय की बात भी कर रहे थे कि उसे जो है ना भूख नहीं है, भूख दिखानी पड़ती है। अगर आप खेलने आए तो वो खेल की, भाई जब एमजी है तो कोई अपनी भूख क्यों दिखाएगा? उसके पास तो एमजी है, उसके पास सपोर्ट है, उसके पास हाथ है ऊपर से, तो उसे क्या है, उसे पता है कुछ भी हो आगे तो मैंने जाना ही है, तो वो नहीं दिखाएगा। मैं ये जय के अगेंस्ट नहीं बोल रही, लेकिन चीज़ें ऐसी होती हैं दिमाग में, ऐसी दिखती हैं लोगों को, तो ये चीज़ ऐसी दिखनी नहीं चाहिए। ये जो एमजी वाली बात बाहर आ रही है, लोग बोल रहे हैं, इट डजेंट लुक नाइस. तो एनीवेज ये बात कर रहे थे कि भूख नहीं है और जो देना है बिग बॉस देंगे, मतलब ऑब्वियसली वो गेम में लेके आए हैं, जो उन्हें देना करना है वो देंगे, तुम क्यों डिसाइड कर रहे हो? और उसने बोला अगर अगला टास्क मनी का आएगा, विशाल ने बोला, तो क्या गेम छोड़ के बाहर चला जाएगा, क्योंकि वो तो लाएँगे जो भी, तुझे तो अपना खेलना है। तो एनीवे उसका ज़्यादातर यही लगा क्योंकि प्रतीक को उसके साथ कर दिया था, तो उसे वो जो आ, उसको उससे बदला लेना था, जो कि बाद में हमें दिखा भी कि उसने बोला कि तुमने जो किया था कैप्टनसी टास्क में। तो एनीवे बिग बॉस ने शायद ये जो आइडिया लिया था, ये पैसे वाला जो विशाल ने बोला, शायद बिग बॉस ने इससे ही आइडिया लिया और बाद में वो फिर पैसे वाली बात लेकर आए। बिग बॉस ने जो सारे पैतवे के जो पीसेस थे वो वापस मांग लिया, बोला गुफा में रख दो। तो बेचारों ने इतनी मेहनत से पूरा ये किया था, मतलब ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं टू एंड हाफ वीक इस चीज़ में लगाया उन्होंने, इतना किया कि ये पैद बना के अंदर जाना, और बिग बॉस ने सारा आइडिया ही चेंज कर दिया, जो भी रीज़न हो। और जब ये एक पीस मिस था तो ये जो विशाल हैं, जय हैं और ये तेजस्वी सब बोले हमने वो किया, हमारा ये आइडिया था। प्रतीक पीछे बोला लेके मैं भागा था, क्रेडिट इनको लेना, ठीक है भाई, तो सही बात है, पर ऑडियंस को भी सब दिखता है यहाँ से। तो निशान फिर प्रतीक के लिए रोया, हमें दिखा जैसे कल दो बार दिखा, आज भी अंदर था जब वो तो रो रहा था। उसको जेन्युइनली बुरा लग रहा था कि कितना हेट्रेड है। मतलब ठीक है गेम को गेम की तरह खेल रहे हैं वहाँ तक सही होता है, लेकिन इतना ज़्यादा हेट्रेड रख के करना, उसे वो वाली बात चुभ रही थी। वो जब तक चीज़ें हो रही हैं उसको फ़ाइन होता है कि भाई ठीक है गेम है, सब करेंगे, वो गलत करेगा तो गलत भी होगा, समझने वाली बात है। लेकिन जहाँ कोई बहुत डीपली ग्रज रख ले और डीपली करे, उसको वो बात चुभ रही थी कि भाई मैं आ, मतलब आ, और एक तरह से उसको ये भी बुरा लग रहा था क्योंकि हर चीज़ में वो प्रतीक के साथ ही होता था, चाहे वो कुंडी वाली बात हो, चाहे वो कील वाली बात हो, वो उसका एक तरह से क्राइम, वो कहते हैं ना पार्टनर इन क्राइम जो है ना, वो था। तो अब वो अंदर है वो बाहर है, तो सबने मतलब उसके साथ तो निशान से तो बनानी है। अब आप कुछ भी सोचें, शायद निशान ज़्यादा बड़ा नाम है इंडस्ट्री में क्योंकि वो एक कोरियोग्राफर है, सब एक तरह से दोस्त हैं, जानते हैं, शायद ये रीज़न है कि वो ज़्यादा उसको आ, समझते हैं और प्रतीक के अगेंस्ट ही उनको खड़ा होना है। तो ये बात थोड़ी सी, और सब आके उसे पूछ भी रहे थे, लेकिन वो बस रो रहा था उस टाइम पे किचन में खड़ा। फिर प्रतीक और जय की हमने आर्ग्यूमेंट देखी। जय उसको बोल रहा था, क्योंकि जय ने बताया, जैसे मैंने पहले बोला था कि कैप्टनसी टास्क में तूने ये किया तो अब तेरे साथ भी ये हुआ और ये कर्मा है एंड ऑल। तो उसने बोला कि मतलब तू गेम की वैल्यू नहीं करता है, मतलब ग्रजेस और यहाँ पे बदले लेने थोड़े आए हैं, आप अपने लिए खेलने आए हैं, अपने लिए आपको लगाना है और जीतना है। वो गलत किया उसने, आप भी गलत करेंगे क्या? यही चलती, यही गेम है आपका। आप क्या बच्चों को यहाँ पे ये लोग सब इसको सिखाने के लिए आए हैं अपना गेम खेलने, अपना भी गेम खराब कर रहे हो ना। तो ये चीज़ थोड़ी सी गलत लगती है। और उसने बोला प्रतीक ने कि हाँ ठीक है, मेरा कर्मा है, मेरे पे आया, ठीक है, सही है। जय ने कहा मैं तो अर्न कर आ, कैसे भी कर लूँगा जो मैंने खोया है, तो तुम मेरी फ़िक्र ना करो। तो ये बात इस तरह की हुई थी, जो कि जय की उससे आप वैसे देखें तो लगेगा कि हाँ भाई उसने सही कहा क्योंकि ये इतना कर रहा था और इसको एक सिखाया है नॉट, मगर वो चीज़ सही नहीं दिखी। अगर वाकई बिग बॉस ये ट्वेंटी फाइव लैक्स नहीं देते, एक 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 बात कह रहे हैं हम, तो फिर तो एनीवेज। और उसने बाद में निशान से बात भी करी कि अगर टास्क, क्योंकि उसका बदला पूरा हो गया ना, वो निशा उसने वो किया था तो इसमें इसने कर दिया, अगला मौका मिलेगा तो मैं प्रतीक का साथ अच्छा करूँगा क्योंकि मैंने अपना बदला ले लिया, तो I am done. निशान ने कहा कि प्रतीक एक ही दोस्त है जो जेन्युइन है और वो हमेशा मेरे साथ होगा। ये बात उसे पता है यहाँ सब में कि वो मेरे साथ फिर भी होगा, पर बाकी नहीं होंगे। तो जय ने कहा वो मैं भी हूँ।
पर अब आप इस पे क्या कहेंगे कि जिस तरह से इसका रहा है हर दोस्त के साथ, चाहे माइशा हो, चाहे अकाशा हो, चाहे प्रतीक हो तो अब निशान के मामले में आपको नहीं लगता अगर निशान कुछ बुरा करेगा तो जय बदला नहीं लेगा और फ्रेंड ही रहेगा। तो अब ये तो देखने वाली बात है, आगे आगे सबका पता चलेगा। निशान और तेजस्वी की फिर ये एक थोड़ा फन पार्ट हुआ कि निशान और तेजस्वी की शादी प्लान सबकी मेमोरी मिमिक्री कर रहे थे और ये बोला कि भाई प्रतीक शादी रद्द करा देगा क्योंकि वो तो सब कुछ रद्द कराता है और शमिता को ग्लूटेन फ्री खाना चाहिएगा। उमर को बोला भाई तू तो तेजस्वी गर्लफ्रेंड है तो उसकी शादी में कुर्सी मतलब मस्ती मजाक थोड़ा ये दिखा क्योंकि ये सब अंदर हैं और वो लोग बाहर हैं। तो ये खुश थे कि हम तो अंदर आ गए हैं तो ये बड़ी खुशी मन रही थी। फिर निशान और जय की भी कॉमेडी चल रही थी विश्वा सुंदरी को लेके और कि वो बात नहीं करती हैं और वो जो हैं बिग बॉस जो हैं वो फूफा हैं एंड ऑल। और फिर एकदम से विश्वा सुंदरी ने उनसे बात करी और जिसमें वो बड़े खुश भी हो गए और जब कहा कि जय ने उनसे कहा कि भाई एक मौका दे दें, आप अपने फूफा से बोलें मतलब बिग बॉस से तो विश्वा सुंदरी ने कहा कि वो उनसे बात करेंगी कि भाई एक मौका देने का। और यहाँ हमने देखा करण और तेजा, इनका ऐसे आते इनका दिखा रहे हैं, एक कपल बन रहा है तो इनको भी जगह जगह बातें करते दिखाते हैं और वो कुछ रिलेशनशिप पे बातें कर हो रही थी क्योंकि करण की पहले जो रिलेशनशिप्स रही तो उस पर वो बोल रहा था कि भाई उस टाइम पे हम इतने यंग होते हैं तो गलतियाँ होती हैं, चीज़ें होती हैं और अब समझ गए, संभल गए तो चीज़ें उस हिसाब से फिर करते हैं तो वो दोनों की वो रिलेशनशिप पे बातें हो रही थी। फिर विश्वा सुंदरी जो कि मौका देने की बात जय ने की थी तो वो आई और उन्होंने 25 लाख का बोला कि 25 लाख के बदले मतलब घर में जा सकते हो 25 लाख छोड़ दो वो वाले जो विनिंग मनी है, प्राइज मनी, तो वो छोड़ दो और अंदर एंटर हो जाओ, वरना पच्चीस लाख ना छोड़ो और घर से बाहर हो जाओ। तो इस इस पच्चीस लाख का शो में कमाने का दोबारा उन्हें मौका भी नहीं मिलेगा, ऐसा उन्होंने बोला, क्योंकि लोग समझते आगे कमा लेगा, कर लेगा, तो उन्होंने कहा नहीं ऐसा मौका नहीं मिलेगा। फिर जय ने सबके लिए जो है ना विश्वा सुंदरी की बात मान ली, सबने जय को हक किया पर प्रतीक ने नहीं किया। एनीवेज तो शमिता ने सही कहा कि अपनी मनी बचाने में पच्चीस लाख गवा दिए। अब क्वेश्चन ये कि पच्चीस लाख कैसे गवाए जय ने? अगर कल टास्क होता तो वो दस पाँच, क्योंकि चार हुए ना, तो वो उसमें चार ही लोग जाते, तो अगर वो ऐसा नहीं करता तो ये सारों में से ये सारे बाहर होते और जय और प्रतीक अंदर हो जाते, तो 25 लाख तो एटलीस्ट बचे हुए होते प्राइज मनी, 25 जाते भी। लेकिन अब जाहिर सी बात है जय और प्रतीक दो स्ट्रांग बाहर थे और उनको अंदर लाना था। बिग बॉस ने भी देख देख के कपल बनाया, अगर आप गौर करें तो।
विशाल शमिता, करण तेजा, जय प्रतीक, ठीक है, और निशांत तो संचालन था, वो तो उनकी उससे आगे अंदर। तो ये ये तीन कपल चले जाते ना तो इस तरह छह लोग चले जाते और निशान चले जाते, तो सात टॉप सेवन टॉप सेवन जो फराह खान बता के गई थी वो ये टॉप सेवन थे और बाकी सारे उससे नीचे थे। तो आ, समझने वाली बात है। तो एनीवेज इस वे में 25 लाख नहीं गवाते अगर जय इतना जिद नहीं करता है इसके लिए। तो एनीवेज तो विशाल ने भी सही बोला कि बिग बॉस ना ये दिखाना चाह रहे थे कि सब कुछ जो है ना तुम्हारी सोच से नहीं चलेगा और मेरी सोच से चलेगा। तो उसने उनकी सोच को ख़राब किया तो अब 25 लाख भी गवा दिए। तो इधर विशाल वाज राइट कि कल तक उसका लगा कोई, उसको लगा कि कोई भी चला जाएगा, मैं तो किसी तरह अंदर जाऊंगा। और जब पता चला कि वो खुद भी बाहर जाने वाला है तो उसने वो 25 लाख भी दाव पे लगा दिए, सारे प्रिंसिपल भूल गया। तो ये बात बिल्कुल सही बोली, लोग भले अपनी कुछ भी लॉजिक लाएं पर ये क्लियरली यही लॉजिक बनता है। और विद इन सेकेंड्स उसने अपना माइंड चेंज कर लिया। तो शमिता ने भी सही बोला कि अब आके बोलेगा कि दूसरों का सोचा था तो पहले क्यों नहीं सोचा दूसरों का। तो ये बात मतलब जय के अगेंस्ट ही गई है। अब वो कितने भी रीजंस ला दें वो सारे वैलिड नहीं करते हैं, वैल्यू नहीं करते हैं। फिर ये बात कर रहे थे शमिता जय, और तो वो अपनी गलती नहीं मान रहा था। बेस डेफिनेटली वो क्यों मानेगा भाई, वो उसके प्रिंसिपल उसके प्रिंसिपल्स हैं, वो वहीं रहेंगे। तो शमिता ने कहा कि वीकेंड के वार पर पता चल जाएगा, आप सही हो हम गलत हैं करके शमिता वहाँ से चली गई। ते फिर हमने देखा तेजा ने विशाल के लिए जय को बोला कि वो हैप्पी नहीं है, सब घर वाले अंदर आ गए, विशाल हैप्पी नहीं है। अगर कमेंट्री कर ले करके ही जीतना होता, ये करण से बात कही थी कि कमेंट्री करके जीतना होता तो फिर मैं भी कैमरे के सामने खड़े होके वही कर रही होती। और उसको जो है ना सबके लग्जरी आइटम शेयर करने पे प्रॉब्लम था जैसे विशाल को, और अपने ही रूल्स बना रहे हैं इन लोगों ने, ये बोला करण ने। तो उसने सबको बाद में ना इसी दिखाने के लिए कि तुम्हारे रूल नहीं चलेंगे, और सबको जाके कुकीज़ खिलाई, और सब जब अंदर आ गए तो बड़ी खुशी मना रहे थे, सब बड़ी पार्टी हो रही थी, खुशियाँ चल रही थी, पराठे बनाओ, मक्खन आ रहा है, घी आ रहा है, मतलब बहुत ही हैप्पी थे ये लोग।
प्रतीक ने निशान से कहा कि जय ने बोला, पाँच लोग हैं, उनका हक नहीं छीन सकता। तो निशान ने कहा, एक का छीन सकता है, पाँच का नहीं छीन सकता। मतलब हक छीनना तो हक छीनना ही है ना, आप तो गलत ही दिखोगे। किसी का भी हक छीनना गलत ही है, चाहे वो एक हो, चाहे वो पाँच हो। तो एनीवेज प्रतीक ने कहा कि सब उसके अगेंस्ट हैं मतलब जो भी सारे लोग वहाँ खड़े थे, जो उसको हेल्प नहीं कर रहे थे, वो सब उसके अगेंस्ट हैं, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि प्रतीक अंदर जाए। तो उसने बोला निशांत से कि जो तेरे लिए अनफेयर है ना, वो उनके लिए फेयर था। तो वो मतलब कोई बात नहीं मतलब वो इस तरह से झाड़ देता है मतलब दिल में नहीं बाद में रखता कि ठीक है ये एक चीज़ हो गई हो गई, अब ख़त्म, अगले टास्क में अगला कुछ। तो इस बात के लिए प्रतीक का दिल बहुत साफ है। और क्या बात है प्रतीक। मैंने जैसे बोला तेजा जो है ना विशाल से संकी हुई है और उसने जैसे डिस्कस भी कर रही थी कि वो उसका मतलब इस तरह से आके हक करता है, इस तरह की टचेस से उसको प्रॉब्लम हो रही है, उसके ह्यूमर से प्रॉब्लम है, तो वो साफ दिख रहा है। और विशाल को अलग तेजा से प्रॉब्लम, वो कह रही कि रियली नहीं है। तो अब इन सबका ना सबका दिखना शुरू हो गया है, जो बड़े सब एक साथ थे, अब आहिस्ता आहिस्ता सबको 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 दिखने लग गया। विशाल को तेजा से प्रॉब्लम है, तेजा को विशाल से प्रॉब्लम है, इनको जय से प्रॉब्लम है, तो यही सब कुछ चल रहा है। जय और शमिता का जय से प्रॉब्लम चल रहा है, तो ये सब कुछ ये है। और अकाशा ने जब वो अंदर गए थे कॉफ़ी मांगी थी, तो अकाशा ने इस इस लिए मना करा मायशा को, क्योंकि उसने बोला पता नहीं ये लोग डिसाइड करते हैं, तो इन्होंने देना है नहीं देना, क्योंकि इन्होंने बोला था कि ये शेयर नहीं करना है। तो इस बेस पर उसने बोला कि तेजा से पूछ लो, क्योंकि वो श्योर नहीं थी कि दे सकती है कि नहीं दे सकती। मगर ये सारा उस पर डाल दिया अकाशा पे कि अकाशा एक्चुअली देना ही नहीं चाह रही थी, और तेजा ने भी बोला कि हाँ वो देना नहीं चाह रही थी। और पहले तेजा को डोनल से प्रॉब्लम थी, अब अकाशा पे आ गई है क्योंकि डोनल तो गई। तो वो मायशा और ईशान को अगेंस्ट बोलती हुई दिखाई दी। और तेजन तेजस्वी ने कहा सब उस पर डालने लगे हैं कि तेजस्वी मना कर रही है, मतलब अपने को अच्छा दिखा के उनको गलत दिखा रही है, जबकि ऐसा नहीं था। और अब जो है ना वो राशन का कुछ भी नहीं करेगी, अब ये लोग खुद देख लें। अब ये कितना सच है कितना झूठ है ये तो वक्त ही बताएगा। सबका सब कुछ सामने आने लग गया है तो सब बाहर आ जाएगा। तो इस तरह की ये बातें करती दिखी हैं। अब देखते हैं, अब तो गेम असल शुरू हुआ है, क्योंकि सारे लोग जो है ना अब एक ही घर में हैं। अब यहाँ कोई जंगलवासी घरवासी कुछ भी नहीं है, अब सब एक ही हैं। और ये जो प्रोमो आया है धमाकेदार, जो कि हम कल वीकेंड का वार देखने वाले हैं और बिल्कुल छोड़ने वाला नहीं है। इसमें सलमान खान ने जय को कहा आपके आदर्श आपके उसूल हंड्रेड परसेंट फेक, हम्म प्राइज मनी किसी की बिग बॉस प्राइज मनी किसकी? बिग बॉस की। उसमें इतना इमेज बचाने वाला स्टैंड लेने की क्या ज़रूरत थी? तो मतलब इस तरह से क्वेश्चन करते हुए दिखे हैं सलमान खान जय को और फिर प्रतीक को भी क्वेश्चन किया कि अगर करण की जगह जय होता, जिस तरह से उसने गिराया तो क्या करता? तो फिर हम ये तो अब जवाब कल ही सुनने मिलेगा कि भाई क्या बोला। पर प्रतीक ने ये कहा कि वो घर से बेघर हो जाता। अब ये करण के लिए बोला है, जय के लिए बोला है, ये नहीं पता। प्रतीक ने कहा वो हर्ट था करण से और करण ने भी कहा कि उसे दुख हुआ था क्योंकि उसने उसके वो फाड़ दिए थे, तो सॉरी बोला। अब ये सॉरी सलमान के बोलने पे बोला है या दिल से बोला है, ये तो सब कुछ वक्त बताएगा कि कितने कौन जेन्युइन है। शिल्पा शेट्टी दिखी हैं, किसी वाइल्ड कार्ड की एंट्री होने वाली है तो उसको प्रमोट करती हुई दिखी हैं और कौन है ये तो कल ही पता चलेगा। मनीष और हिना भी घर में आ रहे हैं तो काफ़ी इंटरेस्टिंग दिख रहा है कि एक्टिविटीज़ होने वाले हैं ये इस वीकेंड पे। तो आप बताइए आपको कैसा लगा मतलब आज का एपिसोड और अब तो आ, कल का ये जो प्रोमो है तो आप क्या कहना चाहेंगे प्लीज़ बताएं कमेंट बॉक्स में। And keep watching Bigg Boss live feed on Voot Select and episode every day on Colors TV, and keep watching GlitzVisionUSA for more updates, reviews and news, and don't forget to subscribe our channel.
Hi, this is Arjun Bijlani.
And this is Alisha Panwar, and you're watching us on
GlitzVision.
USA.
Finally, you said it.
<laughs>